नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
जिले में दिन ब दिन कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में खून की काफी कमी है। खापरखेड़ा ताप विद्युत उत्पादन केंद्र की बत्तीसवीं वर्षगांठ के अवसर पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। हर साल 8 जनवरी को खापरखेड़ा पावर स्टेशन की वर्षगांठ के अवसर पर सामाजिक, सांस्कृतिक, शैक्षिक और खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है। हालांकि इस वर्ष कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनजर मनोरंजन केंद्र नंबर वन पर सामाजिक जागरूकता के लिए रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में 409 रक्तदाताओं ने रक्तदान कर सामाजिक प्रतिबद्धता का परिचय दिया और जरूरतमंद मरीजों को अपना बहुमूल्य योगदान दिया। शिविर का आयोजन मुख्य अभियंता राजू घुगे ने नेतृत्व में किया। रक्तदान में महिलाओं का विशेष योगदान रहा। खापरखेड़ा थर्मल पावर स्टेशन के नागरिकों से आगे आकर रक्तदान करने की अपील की थी। मुख्य अभियंता राजू घुगे ने रिकॉर्ड रक्तदान के लिए भी सभी रक्तदाताओं का आभार माना। शिविर के दौरान बिजली स्टेशन के अधिकारियों, कर्मचारियों, परिवार के सदस्यों, श्रमिकों, स्थानीय लोगों, परियोजना प्रभावित व्यक्तियों, शिक्षार्थी उम्मीदवारों के साथ साथ विभिन्न जागरूक नागरिकों ने रक्तदान किया और बहुमूल्य सहायता प्रदान की। कोरोना संक्रमण की रफ्तार देश सहित राज्य और शहर में एक बार फिर तेज हो गई है। नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बारे में अभी तक पूरी जानकारी नहीं होने के कारण लोगों में कुछ ज्यादा ही खौफ है। पिछली बार पहली और दूसरी लहर के दौरान पूरा कामकाज ठप हो गया था। कोई ऐसा क्षेत्र नहीं बचा था जो लॉकडाउन और प्रतिबंधों के दायरे में न आया हो। लेकिन अब हम बात कर रहे हैं कोविड काल में शिक्षा की। लगभग सत्रह महीनों यानी करीब 500 दिनों तक शिक्षा संस्थाओं पर ताले लटके रहे। अब आंकड़े फिर से बढ़ रहे हैं। संक्रमण की रफ्तार पहले से कई गुना तेज हो चुकी है। अगर सिर्फ Nagpur जिले की बात करें तो नए साल में यहां 1 जनवरी को चौपन नए पॉजिटिव मामले सामने आए थे। अगले दिन 2 जनवरी को यह आंकड़ा 90 पर जा पहुंचा। 3 जनवरी को एक और लंबी छलांग के साथ संक्रमितों का आंकड़ा 133 हो गया। 4 जनवरी को एक सौ चौरानवे संक्रमितों की संख्या देख प्रशासन के पसीने छूट गए। 5 जनवरी को 350 नए संक्रमितों ने बोलती बंद कर दी, क्योंकि एक्टिव मरीजों की संख्या भी काफी तेज रफ्तार से आगे बढ़ी है, इसलिए फिर से तालाबंदी की चर्चा होने लगी है। पूरी दुनिया में लगभग 20% नवजात शिशुओं की मौत सिर्फ ठंड से होती है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए लॉयंस क्लब Nagpur समर्पण की ओर से हर साल नवजात शिशुओं को ब्लैंकेट वितरित किए जाते हैं। इस साल भी विदर्भ सहित महाराष्ट्र एवं देश के 10 राज्यों में लॉयंस क्लब Nagpur समर्पण एवं सारंग कल्चर फाउंडेशन द्वारा ब्लैंकेट वितरित किए गए हैं। उपरोक्त कार्यक्रम का विधिवत उद्घाटन Nagpur के डागा हॉस्पिटल में Past multiple council chairperson doctor Shrimant Raje Mudhoji Bhosle प्रथम प्रांतपाल श्रवण कुमार के हाथों संपन्न हुआ। उपरोक्त कार्यक्रम में प्रमुख उपस्थिति डागा हॉस्पिटल के अधिष्ठाता doctor Seema Parvekar, zone chairperson Atul Dhage की रही। कार्यक्रम की शुरुआत में सभी अतिथियों को पौधा देकर सत्कार किया गया। प्रोजेक्ट डायरेक्टर सारन ढोक एवं क्लब एडमिनिस्ट्रेटर श्रीमंत जयसिंह राजे भोसले ने संपूर्ण प्रोजेक्ट की जानकारी अतिथियों को दी एवं बाद में अतिथियों के हाथों नवजात शिशुओं के माताओं को ब्लैंकेट दिया गया। अपने संबोधन में प्रथम प्रांतपाल श्रवण कुमार ने इस प्रोजेक्ट की जमकर तारीफ की एवं कहा कि ऐसा बड़ा कार्य करने वाला यह पहला क्लब है। महामेट्रो के रिच टू रूट अंतर्गत ऑटोमोटिव चौक और नारी रोड मेट्रो स्टेशन के कार्यों का निरीक्षण गुरुवार को प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रिजेश दीक्षित ने किया। शहर के सबसे व्यस्त कामठी मार्ग पर मेट्रो के यह दो स्टेशन है। इस मार्ग पर शीघ्र यात्री सेवा शुरू होगी। दोनों स्टेशन के काम प्रगति पथ पर है। मेट्रो स्टेशन के कार्यों का जायजा लेने के लिए डॉक्टर दीक्षित वहां पहुंचे और कार्यों के प्रति समाधान व्यक्त किया। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों और कर्मचारियों को लक्ष्य सामने रखकर कार्य करने का निर्देश दिया। कार्य की गति को कम रखते हुए सुरक्षा संबंधी निर्देशों का गंभीरता से पालन करने के निर्देश अधिकारियों और कर्मचारियों को दिए गए। सीताबर्डी इंटरचेंज से ऑटोमोटिव चौक मेट्रो मार्ग पर सबसे आखिरी तथा महत्वपूर्ण station automotive Chowk metro station है। ऑरेंज लाइन के रिच टू के अंतर्गत सीताबर्डी इंटरचेंज सहित कुल आठ स्टेशन हैं। इनमें zero mile freedom park, Kasturchand park, Gaddi Godam Chowk, Kabdi Chowk, Indora Chowk, Nari road और ऑटोमोटिव चौक सहित अन्य सात मेट्रो स्टेशनों का समावेश है। Automotive Chowk metro station civil engineering का एक सर्वोत्तम उदाहरण है। इस स्टेशन पर विश्वस्तरीय सुविधाएं उपलब्ध रहेंगी। छात्रों का सर्वांगीण विकास जरूरी है। यह प्रतिपादन आईएएस एकेडमी मसूरी के पूर्व उपनिदेशक सदानंद भावे ने किया। वे श्री कृष्ण हाई स्कूल के पालक शिक्षक बैठक के अवसर पर बोल रहे थे। समारोह की अध्यक्षता विदर्भ सेवा समिति के कार्याध्यक्ष डॉक्टर संतोष मोदी ने की। इस अवसर पर खेलकूद और रंगोली प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। पालकों ने कोरोना के कारण पढ़ाई के नुकसान पर चिंता जताई। प्रास्ताविक भाषण मुख्याध्यापक खोबे गुरुजी ने किया। संचालन राउत गुरुजी एवं आभार प्रदर्शन पिंपले गुरुजी ने किया। सर्वश्री विनोद फतेहपुरिया, बाबू पाटीदार, ढुमने गुरुजी, मनोहर सोमलकर, गजानन बावने, चिंदू सोमलकर, शिवराम बेहुने, श्रावण सोमलकर, प्रमोद शुक्ला उपस्थित थे। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा का पंचम दीक्षांत महोत्सव कल सुबह साढ़े दस बजे से आयोजित है। दीक्षांत महोत्सव में भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के अध्यक्ष तथा राज्यसभा सदस्य डॉक्टर विनय सहस्त्रबुद्धे मुख्य अतिथि होंगे। दीक्षांत महोत्सव में भारत के पूर्व शिक्षा मंत्री तथा सुपरिचित साहित्यकार डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक एवं सुविख्यात वैज्ञानिक डॉक्टर विजय भटकर विशेष अतिथि होंगे। दीक्षांत महोत्सव की अध्यक्षता विश्वविद्यालय के कुलाधिपति प्रोफेसर कमलेश दत्त त्रिपाठी करेंगे। उक्त जानकारी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने गुरुवार को आयोजित ऑनलाइन तथा ऑफलाइन पत्रकार वार्ता में दी। दीक्षांत महोत्सव में विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल दीक्षांत उपदेश देंगे। प्रोफेसर शुक्ल ने बताया कि पंचम दीक्षांत महोत्सव में नीता ज्ञानदेवराव उघड़े को कुलाधिपति स्वर्ण पदक तथा शची पांडेय को सर्वोदया रत्नमाला तुकाराम बोरकर स्मृति स्वर्ण पदक दिया जाएगा। दीक्षांत कार्यक्रम में 45 विद्यार्थियों को स्वर्ण पदक तथा 470 स्नातकों को उपाधि प्रदान की जाएगी। इसमें पीएचडी के 27 विद्यार्थी, एमफिल के 44 विद्यार्थी, पीजी के दो सौ उनतीस विद्यार्थी तथा स्नातक 170 विद्यार्थी है। दीक्षांत कार्यक्रम का प्रारंभ सुबह दस बजकर पंद्रह मिनट पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी भवन के कस्तूरबा सभागार में होगा। यह महोत्सव ऑनलाइन माध्यम से आयोजित किया जाएगा। महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि विदेश में भी हिंदी भाषा को अधिक सम्मान दिया जा रहा है, जबकि हमारे अपने देश में ही हिंदी को अभी तक राष्ट्रभाषा का सम्मान नहीं प्राप्त हो सका है। हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए प्रबल इच्छा शक्ति की आवश्यकता है। हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए हर संभव प्रयास किए जाएंगे। महापौर तिवारी क्रांतिकारी आजाद शाहू की सत्तानवीं जयंती पर शाहूनगर के वृंदावन लाउंज में आयोजित हिंदी सेवा सम्मान 2021 के अवसर पर भाषण दे रहे थे। महापौर तिवारी के हाथों वरिष्ठ पत्रकार विनोद झाड़े को हिंदी सेवा सम्मान से गौरवान्वित किया गया। शाहू समाज के उपेश शाहू को भी सम्मानित किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता वरिष्ठ पत्रकार एस एन विनोद ने की। मंच पर प्रमुखता से पूर्व विधायक दीनानाथ पडोले, क्रांतिकारी आजाद शाहू स्मृति मंच के रामरक्षा साहू, नारायण साहू, राकेश साहू उपस्थित थे। वरिष्ठ पत्रकार एस एन विनोद ने कहा कि आज देश के इतिहास को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। यह बहुत ही दुख की बात है और इस गलत परिपाटी को रोकने के लिए लोगों को प्रबल इच्छा शक्ति के साथ आगे आने की जरूरत है। साल 2022 स्कोडा ऑटो इंडिया के लिए साल 2001 में भारतीय बाजार में इसके प्रवेश के बाद से उसके लिए सबसे बड़ा वर्ष साबित होने वाला है। लगातार चलाए जा रहे प्रोडक्ट लॉन्च कैंपेन के इर्द गिर्द अपनी रणनीति को केंद्रित करते हुए तथा ग्राहक को संतोष देने वाले कामों और देश भर में अपने नेटवर्क की मौजूदगी को बढ़ाने की वजह से स्कोडा ऑटो इंडिया ने साल 2022 में अपने वार्षिक सेल्स वॉल्यूम को तीन गुना करने की उम्मीद जताई है। कंपनी पिछले साल से मिली सकारात्मक गति का फायदा भी उठाना चाहती है। साल 2020 में स्कोडा ऑटो इंडिया की दस हज़ार तीन सौ सत्तासी कारें बिकी थी और साल 2021 में इसने तेईस हज़ार आठ सौ अट्ठावन यूनिट्स की बिक्री कर 130 प्रतिशत वृद्धि हासिल की है। साल 2022 के लिए स्कोडा ऑटो इंडिया का लक्ष्य साल 2021 के सेल्स वॉल्यूम को तीन गुना अधिक करना है। साल 2025 के लिए एक लाख यूनिट लक्ष्य कंपनी की योजना के अनुसार साल 2021 में हुई वृद्धि और साल 2022 के लिए अनुमान इंडिया 2.0 प्रोजेक्ट के प्रथम चरण के सफल कार्यान्वयन पर आधारित है।
आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत उमरेड रोड दिगोरी नाका के पास बहादुरा में स्थित के आर पांडव आयुर्वेदिक कॉलेज एवं अस्पताल की ओपीडी में निःशुल्क डायग्नोसिस नस्य शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर में रोगियों का रोग निदान किया गया। इस पंचकर्म नस्य उपचार का 50 से अधिक रोगियों ने लाभ उठाया। रोगियों को पंचकर्म नस्य उपचार के लाभों के अंतर्गत बताया गया है। इससे सिर दर्द, गर्दन का दर्द, फुंसियां, बाल झड़ना, सर्दी, फ्रोजन शोल्डर, पक्षाघात आदि जटिल रोग हमेशा के लिए ठीक हो जाते हैं। इस शिविर को सफल बनाने में प्राचार्य डॉक्टर कविता खोंड, पंचकर्म विभाग के प्रोफेसर और विभाग प्रमुख doctor Mohammad Anwar Siddiqui, lecturer doctor Aditya Turankar, doctor Pradnya Dakhode, doctor Giri, doctor Suraj Rathod, doctor Rakesh Gambhir, doctor Vivek Jingarwar, doctor Vaibhav आदि ने विशेष भूमिका निभाई। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
नाग विदर्भ चेंबर ऑफ कॉमर्स ने कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे एवं केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को प्रतिवेदन प्रेषित कर नागरिकों को कोविड वैक्सीन का बूस्टर डोज देने की मांग की है। चेंबर के अध्यक्ष अश्विन मेहाड़िया ने कहा कि जैसा कि हम सभी को ज्ञात है कि गत वर्ष कोरोना संक्रमण की दो लहरों के कारण देश ने बहुत अधिक जनधन की हानि उठाई है तथा कोरोना महामारी के संक्रमण के कारण आर्थिक विकास पर भी बहुत बुरा असर हुआ है। सरकार ने दूसरी लहर को रोकने के उपायों में कोरोना संक्रमण से बचाव के साथ साथ अधिक से अधिक नागरिकों के वैक्सीनेशन पर भी जोर दिया है। अब वर्तमान में देश में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के कारण संक्रमण की तीसरी लहर आने का अनुमान लगाया जा रहा है। ओमिक्रॉन वायरस पहले के वेरिएंट से बहुत अधिक तेजी से फैल रहा है। चेंबर के सचिव राम अवतार तोतला ने कहा कि सरकार ने वर्तमान में 15 से 18 वर्ष की आयु के युवाओं को वैक्सीन देना शुरू कर दिया है, जो कि सराहनीय है। देश के प्रथम महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले की एक सौ इक्यानवेवीं जयंती के अवसर पर पंजाब नेशनल बैंक मंडल कार्यालय में आशीष चतुर्वेदी उप महाप्रबंधक की अध्यक्षता में महिला स्टाफ सदस्यों के लिए बैंकिंग में हिंदी, हिंदी में बैंकिंग पर अनुपालन, मार्केटिंग, रिटेल ऋण, राजभाषा आदि विभिन्न मुद्दों पर विशेष कार्यशाला संपन्न हुई। उप महाप्रबंधक आशीष चतुर्वेदी ने अपने संबोधन में कहा कि जिस घर के महिला का सम्मान होता है वहाँ देवताओं का वास होता है। आज देश की प्रथम महिला शिक्षिका को स्मरण करते हुए हम महिला स्टाफ को बैंकिंग प्रशिक्षण दे रहे हैं ताकि हमारी प्रत्येक शाखा और ग्राहक लाभान्वित हो सके। जिस तरह घर की एक महिला शिक्षित होने से संपूर्ण घर शिक्षित हो जाता है। उन्होंने कहा कि हम कंप्यूटर के आदी हो गए हैं, हमें उससे परे होकर ग्राहकोन्मुख सेवा देनी होगी। अतः सर्वप्रथम हमें बैंकर बनना होगा, साथ ही हमें भारत सरकार की सांविधिक अपेक्षाओं का अनुपालन करना होगा। इस अवसर पर सुश्री वर्षा वर्मा डीएसपी सीबीआई द्वारा बैंकों में फ्रॉड से बचाव रोकथाम पर विशेष मार्गदर्शन किया गया। इसके पश्चात पंजाब नेशनल बैंक प्रेरणा समूह की अध्यक्षता शालिनी चतुर्वेदी की प्रमुख उपस्थिति में वर्चुअल प्रशिक्षण वरदान या अभिशाप पर संगोष्ठी संपन्न हुई। कलयुग में न तो यज्ञ और न तो योग और न ही ज्ञान है। श्री राम जी का गुणगान ही एकमात्र आधार है। अतः सारे राम भरोसे त्याग कर जो श्री राम को भजता है और प्रेम सहित उनके गुण समूह को गाता है, वही भवसागर से तर जाता है। इसमें कोई संदेह नहीं कि राम नाम का प्रताप कलयुग में प्रत्यक्ष है। कलयुग का एक पवित्र प्रताप है कि यहाँ मानसिक पुण्य होते हैं। यदि मनुष्य विश्वास करे तो कलयुग के समान कोई युग नहीं है। इस युग में श्री राम जी के निर्मल गुण समूह को गाकर मनुष्य बिना ही परिश्रम के संसार समुद्र को पार कर लेता है। उक्त आशय के उद्गार मानकापुर के प्राचीन शिव मंदिर में जारी संगीतमय श्री राम कथा में चित्रकूट धाम निवासी राजन महाराज ने कहे। श्री राम कथा का आयोजन अखंड भारत विचार मंच की ओर से किया गया है। कथाकार राजन महाराज ने आगे कहा कि श्री राम प्रातः उठकर अपने माता पिता गुरु के चरण स्पर्श करते थे। पिता के कहने पर राजपाट त्याग कर वे वन में ऋषि मुनियों के सानिध्य में चले गए। उन्होंने अपने जीवन में मर्यादाओं का पालन किया, इसलिए वे मर्यादा पुरुषोत्तम कहलाए। कांग्रेस पार्टी ने मुझे जिस दिन से व्यापार एवं उद्योग सेल की कमान सौंपी है, मैं इसी प्रयास में हूं कि व्यापारियों, उद्योजकों के लिए मैं किस तरह मददगार बन सकता हूं। मुझे छोटे दुकानदारों के लिए भी कुछ खास करना है, क्योंकि कोविड की सबसे बड़ी मार उन्होंने ही झेली है और अब भी झेल रहे हैं। कोविड महामारी के भीषण दौर में फ्रंटलाइन वर्कर्स ने जहां अपनी जान की बाजी लगाकर लाखों लोगों की जान बचाई है, वहीं उद्योग और व्यापार जगत ने भी अपनी जान हथेली पर रखकर देशवासियों को दैनिक जरूरत की वस्तुओं की आपूर्ति में कोई कसर नहीं छोड़ी। ये विचार महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस व्यापारी व उद्योग सेल के प्रदेश अध्यक्ष अतुल कोटेचा ने व्यक्त किए। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के दौरान अपनी जान की परवाह किए बिना निरंतर रोजमर्रा की आपूर्ति को सुनिश्चित करने में व्यापारियों के योगदान को भुलाया नहीं जा सकता। इस सभा में प्रमुखता से महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सचिव व सहप्रभारी सोनलबेन पटेल को ज्ञापन सौंपते हुए Nagpur शहर कांग्रेस अध्यक्ष व विधायक विकास ठाकरे एवं व्यापारी उद्योग सेल के मुखिया अतुल कोटेचा ने ध्यानाकर्षण करते हुए बताया कि इन सारी विकट परिस्थितियों के बावजूद केंद्र सरकार ने व्यापारियों के योगदान की लगातार अनदेखी की है, जो कि सरासर अन्याय है।
भारतीय संविधान में महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार प्रदान किए गए हैं। आज़ाद देश की सरकारों ने भी इसके बाद महिलाओं के हितों में समय समय पर अनेक कानून बनाए हैं। आंदोलनों के माध्यम से अपनी आवाज़ बुलंद करने का हक भी है। महिला के हितों के लिए महिला आयोग का गठन भी किया गया है, जो महिलाओं के प्रति होने वाले अन्याय के लिए संघर्ष करती है। उनके कल्याण के लिए सरकार और प्रशासन से संपर्क कर महिलाओं की समस्याओं का समाधान कराती है। मिहान में करीब 50 कंपनियों में उत्पादन कार्य जारी है। अनेक कर्मचारी यहाँ काम कर रहे हैं। कई कॉल सेंटर कंपनियां भी शुरू है, जहां पर रात की पारी में महिलाएं काम करती हैं। उनकी सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पुलिस विभाग के पास कुछ शिकायतें पहुंच रही थी। क्षेत्र के पुलिस उपायुक्त लोहित मतानी ने इसे गंभीरता से लिया और मिहान में कंपनियों के पदाधिकारियों के साथ बैठक बुलाई। बैठक में करीब 35 कंपनियों के पदाधिकारी शामिल हुए। पुलिस उपायुक्त मतानी ने सुरक्षा व्यवस्था में कमियों का संज्ञान लिया और उन्हें ठीक करने में पुलिस विभाग की ओर से कदम उठाने का आश्वासन देने के साथ साथ संबंधित कंपनियों से भी इस दिशा में कदम उठाने की अपील की है। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी अल्पसंख्यक विभाग के महासचिव जॉन थॉमस ने देश के विभिन्न राज्यों में मसीही समाज के विश्वासियों के खिलाफ हिंसा तथा जीसस क्राइस्ट मूर्ति की तोड़फोड़ के घटनाओं के खिलाफ राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन निवासी जिलाधिकारी विजया बनकर के हाथों भेजा है। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव के जॉन थॉमस के नेतृत्व में क्रिश्चियन समाज के एक प्रतिनिधिमंडल को निवासी जिलाधिकारी ने आश्वस्त किया कि वे उनकी मांगों को महामहिम राष्ट्रपति के पास भिजवाएंगे। ज्ञापन में कहा गया है कि वर्तमान में आए दिन क्रिश्चियन समाज को अपने गिरजाघरों में दुआ प्रार्थना करने में भी डर लगता है। विश्वासियों तथा धर्मगुरुओं को यही डर सताए रहता है कि पता नहीं कब किस वक्त किसी समाज के ठेकेदार आ जाएंगे और चर्च के भीतर घुसकर मारपीट शुरू कर देंगे। चर्च के भीतर घुसकर जीसस क्राइस्ट के मूर्तियों की तोड़फोड़ करना अब आम बात हो गई है। मसीही समाज पर अक्सर ये इल्जाम लगाया जाता है कि इस समाज के लोग धर्मांतरण करा रहे हैं। इस प्रकार की वारदातें कर्नाटक, आसाम, छत्तीसगढ़, दिल्ली, हरियाणा और अन्य राज्यों में भी हो चुकी है और उसकी कड़ी निंदा ईसाई समाज कर रही है। हाल ही में बढ़ रहे कोरोना मामलों के मद्देनजर पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने पुलिस प्रशासन के अधिकारियों के साथ एक समीक्षा बैठक बुलाई। इस बैठक में विशेष तौर पर सरकार द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देशों का पालन करवाने पर जोर दिया गया। अब महानगर पालिका के साथ पुलिस को भी स्वतंत्र रूप से कार्रवाई करने के अधिकार दिए गए हैं। सीपी अमितेश कुमार ने बताया कि पालक मंत्री ने प्रशासन को सख्त निर्देश दिए हैं कि कहीं भी कोरोना नियमों का उल्लंघन न हो। पुलिस ने युद्ध स्तर पर कार्रवाई की तैयारी कर ली है। होटल और बार के संचालक पहले की तरह रात 12 बजे तक प्रतिष्ठान चला सकते हैं, लेकिन 50% उपस्थिति के नियम का ध्यान रखना होगा। दर्शनीय स्थान पर बोर्ड लगाना अनिवार्य होगा। होटल के बाहर बोर्ड लगाना भी अनिवार्य होगा। इस नोटिस बोर्ड पर स्थान की क्षमता और अधिकतम लोगों की संख्या लिखनी होगी। मंगल कार्यालय सभागृह में आयोजित होने वाले कार्यक्रम में 50 से ज्यादा लोग जमा नहीं हो पाएंगे। अन्य प्रतिष्ठानों को रात के 11 बजे तक खुले रहने की अनुमति प्रदान की गई है। यदि कहीं भी अनियमितताएं पाई गई तो पुलिस खुद कार्रवाई कर सकती है।
भारतीय जनता युवा मोर्चा Nagpur महानगर ने बड़कस चौक पर पंजाब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में हुई चूक का विरोध किया और पंजाब सरकार की मूर्ति भी जलाई। कांग्रेस शासित क्षेत्र में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जो गंदी राजनीति की गई है, वो बेहद शर्मनाक है। पंजाब की कांग्रेस सरकार भले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे के बारे में जानती हो, लेकिन मोदी के काफिले को आधे घंटे के लिए पुल पर फंसाए रखना पूरी तरह से अनुचित है और उनकी सुरक्षा को लेकर खिलवाड़ है। यदि राजनीति में प्रतिद्वंदी को पराजित करना संभव नहीं हो रहा है तो कांग्रेस इस तरह की नीच राजनीति पर उतर आती है। आंदोलन में मुख्य रूप से भाजपा शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके, भाजयुमो प्रदेश महामंत्री शिवानी दाणी वखरे के मार्गदर्शन में व भाजयुमो प्रदेश सचिव राहुल खंगार की प्रमुख उपस्थिति में और भाजयुमो शहर अध्यक्ष विक्की पटले के नेतृत्व में कई कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों ने हिस्सा लिया। इस अवसर पर भाजयुमो शहर महामंत्री सचिन करारे, दीपांशु लिंगायत, अमोल तिड़के, संपर्क मंत्री मनीष मेश्राम, मंडल अध्यक्ष बादल राउत, पंकज सोनकर, सनी राउत, यश सातपुते आदि कार्यकर्ता तथा पदाधिकारीगण उपस्थित थे।
गुरुवार को आचार्य बालशास्त्री जांभेकर की जयंती के अवसर पर Nagpur महानगर पालिका मुख्यालय के पत्रकार कक्ष में महापौर दयाशंकर तिवारी और सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे ने आचार्य बालशास्त्री जांभेकर की तस्वीर पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया। इस अवसर पर मनपा पत्रकार संघ के अध्यक्ष राजेश चरपे, सचिव ललेंद्र करवाड़े, वरिष्ठ पत्रकार गणेश हुड, राम भाकरे, राजेश प्रायकर, डॉक्टर ममता खांडेकर, समीर पठान, सागर मोहोड़, प्रसून चक्रवर्ती, मिलिंद कीर्ति और जनसंपर्क अधिकारी मनीष सोनी उपस्थित थे। प्रतिबंधित प्लास्टिक बैग का उपयोग करने वाले दुकानों और प्रतिष्ठानों के खिलाफ Nagpur महानगर पालिका ने कमर कसते हुए कार्रवाई शुरू कर दी है। महाराष्ट्र सरकार द्वारा प्रतिबंध लगाए जाने के बाद भी यह देखा गया है कि प्लास्टिक की थैलियों का उपयोग बड़े पैमाने पर हो रहा है। अतः मनपा प्रशासन के निर्देश पर उपद्रव खोजी दल ने इन प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई तेज कर दी है। मनपा आयुक्त के निर्देशानुसार बाजार, दुकानों व सब्जी मंडियों में प्लास्टिक की थैलियों में सामान बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और नियमों का उल्लंघन करने वालों से जुर्माना भी वसूल किया जाएगा। गुरुवार को धंतोली जोन में उपद्रव खोजी दल ने प्रतिबंधित प्लास्टिक बैग उपयोग करने वाले दुकानों और प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की। टीम ने कॉटन मार्केट से जयदुर्गा ट्रेडर्स की दुकान पर छापे मारकर पाँच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया है। इस तरह गांधीबाग जोन के अंतर्गत नंगा पुतला चौक इतवारी स्थित भूषण पेंटिंग नामक दुकान पर प्लास्टिक पर्स का इस्तेमाल पाए जाने पर कार्रवाई करते हुए पाँच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। इसी तरह इतवारी बाजार में लोकल प्लास्टिक सप्लायर दुकान पर कार्रवाई करते हुए पाँच हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।